हाई दोस्तो मैं आपका दोस्त अब्दुल कुरत दोस्तो आप देख सकते हैं कि यह मेरे सामने पचास पंदरा सौलिस यनमार्क जापान टेकनोलोजी के साथ यह टेक्टर को डिजाइन किया है तो देख सकते हैं यह फोरविल ड्राइ है जिसका सबसे बड़ा बेनिफित हमारे किसान भाईयों को यह होता है कि यह फोरविल ड्राइ होने से इसके अंडर में जो स्लिपिंग कि समस्या उटिये बहुत कम हो जाती है जैसे कि कोई भी भारी भरकम काम में चलता है जैसे जुटाए में हल वगेरा में चलता है तो कितना भी हल आपने जमिन में गार दिया है तो फोरवर्ड राइ होने की वज़ा से आसानी से वो निकल जाता है कोई भी काम होता है आसानी होटा है काड़ू किचर में चलाना होटा है वहाँ पर यह फो ड्राइट एक्टर बहुत ही काम आता है तो सौलिस का यह पचास पंद्रा हमारे सामने है तो आज हम इसका पूरा रिव्यू करेंगे के कंपनी ने इसमें कौन-कौन से अर्बुट फीचर दिये है उसके बारे मे तो चलो मैं आपको करीच से डिखाता हूँ कि कंपनी ने उसमें कौन-कौन से ऐसे फीचर दिये है जो हमारे किसान भाईयों को अपनी खेटी किसानी में लाब डायक होगे केमरा नजदिक ले लो तो सबसे पहले दोस्तों यहां पे डिख सकते हैं यह सौलिस का यहां पे लोगों लगा है डिख सकते हैं यहां पे जो डिखने में सांडार और अकरसिट करता है अपनी और और इसके बाद यहां पे डिख सकते है कि इसका जो एर कुलिंग सिस्टम है वो 6 स्टैप में है यह यहां पर यहां साइड में भी है यहां पे भी है तो ये कुलिंग में भी कंप्टनी ने घ् defy hr हमारे किसान भाई้ों के लिए क्योंकि यह कम से कम इत हो क्योंुक्त अडे इसमें जो एर फोर रोशनी प्रदान करता है हमारे किसान भाई के खेटी किसानी के काम में यह लाइट का होना भी बहुत जरूरी है तो उसका भी बारी की से ध्यान रखा है इसमें पॉजेक्टर लेम डिये हुए है और देख सकते हैं यहां में साइड में यह LED जो रात में टेक्टर के लुक को और भी सुन्दर बनाती है और दूसरा के यहां पे देख सकते हैं दोस्तों यह सिंगल पीस बॉनत यहां से पूछ किया और यह आसानी से खुल जाता है और यहां पे देखोगे तो यहां पे उसको हॉल्ट करने के लिए डो सिलिंडर दिया गया है ताकि हमारा जो भी रखर करने के लिए यहां पे ड्राइएर क्लीनर है जो के आसानी से खोल के इसको किलीन कर सकते है और यहां पे इसको एक सेंसर लगा है देख सकते हैं यहां पे जैसे एक्लिंडर चौक होगा तो यह सेंसर इसके कलस्पे यानि उसके मिटर में दिखाएंगा कि एक्लिंडर चौक है तो उसका जो भी चालक है या ओनर इसको सेंसर की इंडिकेट की वज़ा से इसको क्लीन कर सकते है इसके बाद यहाँ पर देख सकते है यह जो रेडिटर है उसको clean कर सकते है इस वज़ा से दुसरा के ये रेडिटर के लिए एक safety का भी काम करेगा है न तो यह भी बहुत अच्छा फीचर दिया है और यहां पर भी देख सकते है इतना बड़ा पेस है और हाँ दोस्तों यहां से इन्होंने बैटरी निकालके यहां आगे के और दिया है टाके प्रयाप्ट हवा इसको मिल सके रेडिटर को और हमारा टेक्टर कम से कम हीट हो अब बाढ़ करते हैं दोस्तों इस साइड में इसका यह जो इंजिन है यहां पे टेक सकते हैं यह 145 पंद्रा तो यह 50 HP में आएगा और यह 15 गेर है 5 रिवस 10 फॉरवट तो इसका यह ज सेहरा के editors इंगेंऄं और यह इंगल है और यह बहुट ही तरफीर दीया है Cumplain ने केवल एक फिल्टर कमपनी में द देखो गांके यहां पर जाता है क्योंकि उनको हर भान्री sellers के दौर रोडण के और हां दोस्तों यह फिल्टर को इस तरह से डिजाइन किया है कि छोटा सा छोटा कचला भी वह अपने पास में चान के रख लेगा और यहां पे डिया है वाटर सेपरेटर जो के टंकी में बाब बनने की वज़ा से पानी वगेरा जो आटा है वह यहां पे रुख जाएगा जैसे यहां पानी बनेगा यह जो रेडरिंग है वह उप्पे के वर आएगा और साफ सुत्रा डिजल बिलकुल डिजल पम में जाएगा तो इससे क्या होगा दोस्तों हमारे किसान भाईयों को इतना बड़ा फाइडा हो जाएगा कि इसमें जो मेंटिनेस है कम से कम यहांने मेंटिनेस नाम की गुंजा इस बहुत कम रहेगी साफ सुत्रा डिजल जाने की वज़ा से डिजल पम का लाइग भी बढ़ जाता है इसी तरह से दोस्तों बाट करें हम इसके पावर इस्टेरिंग की तो यहांपर टेक सकते हैं इसका यह पावर इस्टेरिंग है और उतना बड़ा वेट होने के बाद भी इसका जो power steering का कटाई है वो बिल्कुल स्मूठ है आसानी से हमारे किसानबाई केवल एक फिंगर की सहाईटा से इसकी कटाई कर सकते हैं और यह जो पावर इसले कि जैख उस तक जाए अडर कंपनी में क्या हो डोसतों के इन टे मन का उफ्चे स्टेंटिमिलों की मिली यानिस गेर गेर्वाक्स एक्शोष क्म इसमस्क्र cockro erhalten कि जब हमारे पावर इस्टेरिंग में आएगा तो उससे क्या होगा कि उसका सिल्व अगेरा बार-बार कटने की समस्य आती है यानि उसमें मेंटिनेस बहुत जादा आता है तो कंपनी इसका भी हमारी किसान भाईयों का पूरा ध्यान रखा है कि कम से कम उनका मेंटिनेस हो उसका पैंट यह भी देख सकते है बढ़िया बहुत ही अच्छी तरह से उसको पैंट किया है और पैंट का कॉलिटी भी बहुत बढ़िया है इसके बाद यहां पर बाद करें दोस्तों तो यहां पर सांडार स्वालीश 15-15 का ब्रांडिंग दिया हुआ है जैसा कि आप 500 गंटे में उसका सर्विस होटा है तो सर्विस के मामले में भी हमारे किसान भाईयों को बहुती बड़ा फाइडा होने वाला है यूंकि अटर कंपनी में देखा जाए तो इसमें दाइसो या 300 गंटे में सर्विस करवाना होटा है लेकिन 46 यनमाक ने 500 गंटे का सर्विस दिया है जो अपने आप में बहुत ही बढ़िया है उसके बाद दोस्तों यहां पे देख सकते हैं यह एक्स्तालाद प्लेटफार्म देख सकते है और इसके बाद दोस्तों हम बात करें उसके एंजिन के रोटेट आरपियम की तो यह है 2000 रोटेट आरपियम है और इसका जो टॉर्क है 210 है 210 न्यूटन मिटल का टॉर्क है यानि कम आरपियम में ज्यादा टाकाट और अच्छी माइलेज क्योंकि इसका 210 न्यूटन मिटल का रोड की स्पीट की तो रोड पे ये कम से कम 37 प्रटीगंटा की स्पीट से चलता है 37 स्पीट से चलता है प्रटीगंटा में 37 किलोमेटर वो कार देता है तो उसका स्पीट भी बहुत बढ़िया है उसके बाद इसकी बाद करते हम ब्रेक की तो उसमें brake OEIB brake डिया है उसका brake का जो liner है पुरा oil में डुबा हुआ oil image brake है OEIB brake है यानि उसका brake का power भी जबरजस और डमडार है जहाँ पे हमने इसको रोकना चाहा वहाँ पे अगर टॉली में load भी किया होगा वहाँ का वहाँ टेक्टर हमारा रूख जाएगा क्योंकि यह वी ब्रेग है और इसके बाद करें दोस्तों इसके क्लच की तो इसका ड्यूल कलज है और बिल्कुली स्मूट अब बॉगरब चलाना है तो डूल होने की वज़ा से आसानी सहे वो अपने टेक्टर का क्रूसी काम जो भी है वह आसानी से कर सकते हैं अब करते हैं उसके गेर की यहां पर देख सकते हैं लो आइऑ और यूसर कि और इस साइड में बात करेंगे तो यहां फर्स, सेकंड, ठर्ड, टॉप, डबल टॉप, है न, तो इसमें टोटल 15 गेर है, 10 फॉरवर्ट और 5 रिवर्स, तो ये गेर के मामले में भी हमारे किसान भाई का बहुती बारी की से ध्यान रखा गया है यहाँ पे, और यहाँ पे देखे दोस्तों, इसका यह जो लाइटिंग सिस्टम है, पूरा यहाँ से अपरेट होगा, देख सकते हैं यहाँ से इंडिकेटर वागेरा, है न, यह होरन वागेरा, यहाँ पे लाइट का अपरड अपर लगेगा, यहाँ पे यह फोर्स सिगनल होगा, तो यह इस तरह से और यहाँ पर देखे दोस्तो तो इसका यह जो मिटर वगेरा है यह बहुती बढ़िया सांडाल लुक के साथ इसमें डिजिटल मिटर दिया गया है जो कलस है यहाँ पर डिजल गंटा सो होगा है ना हिटिंग बैटरी ओइल पेसर फिर यहाँ पर इंडिकेट वग लुक कलस है उसका यह जो मिटर है उसका भी डिजाइन सॉलिष ने बहुती बढ़िया तरह से किया है जैसे कार वगेरा में होता है ना बिलकुल उसी तरह से इसको डिजाइन किया है और बात करते है दोस्तों इसके श्टेरिंग विल की तो इसकी स्मूठ कटाई देख सकते यह जो श्टेरिंग वील है इसका डिजाइन भी कमपनी ने कारों की तरह देख सकते है हुआइप में बिलकुल छोटा और बिलकुल आराम डायक और बात करों दोस्तों इसको जो सीट है यह बहुती आराम डायक सीट है और इसका यह जो एक्स्ट्रा लाट प्लेट्फार्म बिल्कुल फ्लाट है और यहां पर यह क्लज वगेरा देख सकते हैं आसानी से हमारी किसान भाई पूरा दिन और रात खेटों में टेक्टर चलाने के बावजूर भी उनको ठकावत महसूस नहीं होगी क्योंकि इसका यह जो प्लेटफॉर्म है देख सकते हैं इतना खुला एरिया बिल्कुल फ्लैट प्लेटफॉर्म है और यह क्लज भी देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ है ना जैसे कार का क्लज होता है इसी तरह से यहां पर देखोगे तो यह ब्रेक वगेरा भी बिल्कुल इ नहुंन है ेख सकते हैं यह शूंज होने के वज़ा से हमारे डढ़ ओने लगता है इसका भी सौलिस यनमाग जापान ने बारी की से हमारे किसान भाईयों के लिए ध्यान में लिया है कि इसका जो पैर का रेस है यह जो एक्चुलिटर है वो बहुती बढ़िया तरह से डिजाइन किया है ताकि उसमें आपका पूरा पैर यहां पे फिट हो जाएगा देखो और 2400 गंटे हाँ दालती लाइट और यहां पे बहूता एले डी दिया हूआ है है और अब बात करते हैं दोस्तों हम इसके हेड्रोलिक के तो यहां पर डेक सकते हैए यह Adz.idc है काई पॉएड़े ग कशान प्वाई है तो यह सो पजिशुशन लीवर है और यह जबाप में कितनी गहाई लेनी है इसके अलग-अलग यहां पे आच्छे भी अडिक पॉइंट डिये है कम से कम नव पॉइंट डिये है आप इसको कितने डीप में ले जाना चाहते हो इसके लिए यह रेड लिवर दिया है और यह उठाने गिराने के लिए पॉजिशन कंट्रोल लिवर है इसको आप य जैसे के बीवाब यह जहता है तो बहुत ही बड़िया तरह से इसमें सैंसिंग डिया गया है जब भी जुटाए में चलता है न तो इसका सैंस्ग होना बहुत ज्रूरी है तो कमपनी ने उसका बारी की से हमारे किसान बाई को जितना जादा पॉइंट मिलेगा उतनी आसानी से अपनी अनुसार उसकी बुवाई कर सकते हैं जब डाने की बुवाई करनी होती है तो वहां पर सेंसिंग का होना बहुत जरूरी हो जाता है जैसे गेरी जुटाई करनी है तो वहां पर भी यह होना जरूरी हो जाता ह और इसके बाद दोस्तो हम बात करें उसके हैड्रोलिक की तो यह 2000 kg का है और बहुत ही पावरफुल और डमडार है और यहाँ पे यह होजरिवाल लगाए देख सकते हैं यह ADDC के साथ में आता है तो यहाँ पे पल्टी प्लाव अगेरा है ना मंजो अगेरा चलाने के लिए कंपनी के साथ आता है तो यह भी पावरफुल डिया हुआ है उसके बाद यहाँ पे डेक सकते हैं दोस्तों इसका यह जो साइट लिंकेज है यह वाला यह वाला यह वी एकजेस्टेबल है जावरत के मुटाबिक जैसे के यहाँ पे बहुत चीपार क्या होटा है अडर कंपनियों में कि पूरा जो भी एपली में लगाए यह पूरा साइट लिंकेज टायर के साथ में टच होता है और टायर को भी हानी करता है तो इसकी वज़ा से कंपनी ने इसको एकजेस्टेबल स्टेपिलाइजर दिय हुआ होने और यहां पर अलग अलग इसका पॉइंट डिया ववा है और यहां पर भी यह एकजेस्टेबल है इस तरह से घुमाकर आपको आसानी से उपर लिंकेज को कर सकते हैं और यहां पिसका जो हैट्रोलिक है वह ठी लिंकेज में है डेख सकते हैं यहां पर फ्री पॉइंट है वन टू ठी तो आपकी जमिन के अनुसार आप इसको यूज कर सकते हैं जैसे आपको रोटर वीटर जो जमिन की गहराई में नहीं जाती है जो आइ यहां पर देख सकते हैं दोस्तों पीछे में इसका ऍसलिय लिये नाइट में उसका साइडि बर यहां लाइट चाहिए और लग अलग कंपनी ने इसको दिजयं कीया है कर सकते हो yatimивood अपना की साथ में कोई बीजुन करना है तो नहीं कर सकते लेकिन इसमें कंपनी ने हमारे किसान बाईत का ह्रम झालाना है ऐसे कि ठेसर ही और ठेसर में एसको चलाने के लिए यहां आप इसको joint लगाना जरूरी हो जाएगा तो उस टाइम पर आप इसको अपनी जवर्वत के मुटाबिक एक्जस करके रोड लगा सकते हो यह बहुत बढ़िया फाइडा है उसके बाद करते हैं दोस्तों इसके जो fender है बहुती सांडार इसको design किया है और मजबूती भी देख स सकते हैं और अंडर में जो support डिये करीब से दिखाओ ताकि हमारे किसानबाई को हर्ची समझ में आज आनी चाहिए तो देख सकते हैं यह इसका यह जो support है कितनी बढ़िया तरह से design किया है तो और यहां काई स्पेज भी देख सकते हैं दोस्तों काफी बढ़िया इस पेज है फिर बढ़ जाएगा तो यहां पर कहीं भी तच नहीं होगा आसानी से हमारा टेक्टर निकल जाएगा बहुत से company के टेक्टर में ऐसे देखे है कि यहां पर कादु की चर्फ हंज़ाने के वजशानी के वाज़ा से क्या होता है पूरा मढगाठ है उसको उपे की वाध धक् ब्राइब 25 और बीच में भी एक टीया है याने चैने सपोर्ट के साथ मुझे दिजाइन किया है और साइट भी देख सकते है यह में बैठने वाले की खेलिख सेफ्टी हो और ऊपए है इसका प्ल्लच is अधर इधर में आप देखोगे तो इसमें ये हैड्रोलिक फिल्टर लगा हुआ है जो भी हैड्रोलिक के ओयल में कच्रा वगेरा होगा यहाँ पे क्लीन हो जाएगा तो यहाँ पे फिल्टर दिया है यह एंजिन ओयल का फिल्टर है दोस्तों यहाँ पे और यहाँ पे डो पंप डि कर दिया है तो बहुत सी के एसी कंपणिया है जिन्होंने यह जो यवाले जो फंप ए बिल्कुल same more तो करना पड़ेगा तो आपडल का यह सबहूं तो केवल हमें ग्ने मायांCA यह इससे इससे क्या होगा दोस्तों जैसे हमारा पावर इस्टेरिंग का फ़राब हुआ है तो केवल हमें यह ही पॉम्म चैंज करना है न कि यह वाला तो अडर कंपणियों में क्या होटा है यह दोनों पॉम को एक साथ है ना टुइन वन बना दिया है तो उसमें डिक्कट आजाद दिये एक ख़राब होटा है तो पूरा का पूरा याने हमारे किसान भाई को मेंगा परदाता है ना उसका मेंटेनेस तो यह चीज भी बहुत बा चोवीश है ना और यह फोड राइट एकटर है और इसका यह जो ग्रीप है डेख सकते हैं जैसे पीछे का टायर का डिजाइन है वैसा यह दिजाइन होने से क्या होगा दोस्तों कि इसकी जो पकर है जमी की सटे पर जब चलता है ना तो उसकी पकर पूरी जमीन के साथ में पकरता है और स्लीपिंग की गुंजाइस कम हो जाती है स्लीपिंग की नाम की चीजी नहीं रहेगी उसमें और इधर में टिखाओ इधर से आप देखोगे तो इसका यह जो एकसल है फ्रंट एकसल उसकी मद्बूटी भी आप देख सकते हैं डमडार उसमें जो लोहा यूज किसान वंडाय का टेक्टर जैसे है दन वागिलाकी लाइक फहरा किसान उसको घावल के लिए पानी किचर अंडर में चला जाता है बहुत चैसी कंपनिय जिनक इसनका चीर्व कहली हो जाज़ा है लेकिन 147मार्क कैशान अंगर्य तो यह है आगे का हिस्सा और बात करते है दोस्तों जैसा मैंने आपको बटाया कि इसका 9,5,24 का यह आगे का टायर है और पीछे का टायर का साइज भी आप देख सकते है 16,9,28 यह 16,9,28 का पीछे का टायर है और फो ड्राइज चलाने के लिए देख सकते है दोस्तों इसको वह मेंचीद क्या होट है दोस्तो उसके जो ऑपरटिंग सीस्टम है डेख सकते हैं चटने के लिए यहां से आसानी से आप बिल्कुल इजीली अराम से कहीं पर भी अपना प्याह्रण सकते हैं इस तरह से इस तरह से लिदे वी इसका चला सकते हैं याने चसाँ भी चालक फो बारा गंटे 10 गंटे 15 गंट लगाटा टेक्टर को चलाएगा फिर भी उसको ठकावट मेंसूस नहीं होगी क्योंकि इसमें उसका पूरा सिस्टम उसका जो डिजाइन है कंपनी इस तरह से इसको धाचा है जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे को इसका लोग गेर करना है मेरे को जुकने की आवसेता है नहीं है सब्सक्राइब करता है जैसा कि आप देख सकते हैं और में इसको सभी अलग अलग गेरों में चला के देखूंगा में है पहले मैंने इसको two-dry में चलाया नजीक से लाओ दिखाओ यहां से इसको हम four-dry कर सकते हैं ये मैंने four-dry में किया खेंच सकते हैं जोस्तों मैंने उसको दूसरे के घेर में डाल दिया है और sleeping नाम पी तो को भुंजा इसी नहीं है जो 37 किलोमीटर पटी घंटे के रफ्टार जो पंपी जावा करती है उसको भी आदमा लेते है उसको आदमा के देखते है मैं डालता हूं इसको डबल तोप मैंने डाल दिया इसको डबल तोप में और यह वोड राय में चलता है पित्ती टेवी के साथ इस पित्ती आए देख सलते हैं दोस्तों बाते में यार कमाल की चीज़ है बहुती उंजिया कि इसका पिकप है देख सकते हैं इसको इमर्दंशी में उसके पिकप ले दिया है जोस्तों अब देखते हैं उसका ब्रेक पावर कमपनी बोलते हैं उसका ब्रेक जो ब्रेक है उसमें कितना पावर है वो भी देख लेते हैं अब रिवर्स में भी देखते हैं उसमें कितना पावर है ब्रेक में उसका ब्रेक पावर भी आपने देख लेते हैं जोस्तों कि आपने देखा है जो मैंने आपको खुछ चला के दिखाया है ना मैंने उसको टू ड्राय में भी चला के देखा फो ड्राय में भी यहाने तू विल फॉर्विल दॉनों मैंने चला के देखा जुटाई भी मैंने खुट की मैंने उसका ब्रेक पावर भी आपको डिखाया तो प्रस्नली मुझे यह टेक्टर बहुत पसंद आया क्यूंकि मैंने उसको हर गेर में चला के देख लिया पूरी जान लगा देता है और फोर्विल करने में तो उसका पा पारे में अधिक जानकारी लेना चाहते हो तो हमने उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिशन में दिया है उनका फ्री मिसको नम्मर भी दिया है और हादुस्तों गर आप यह डबोई के अगल बगल की हिलाक एक है तो यहां पर यह जो डिलर्शिप नया डिलर्शिप शुर यह जलाराम खिचडी होटल उसके बाजू में है और वेगा डबोई और वड़ोदरा जिल्ला और गुजरात में है पूरा डिलर्शिप यहां पर आप एक बार जरूर विजिट करे तो मैं उम्मिट करता हूं दोस्तों कि आज का यह मेरा वीडियो आपको बहुत पसंद आय सब्सक्राइब अरूलेस !!!